जय हिंद दोस्तों, आपके सामने SUPERTET 2019 का एक क्वेश्चन दिया गया है और इस वीडियो में हम इसी क्वेश्चन के सॉल्यूशन को समझेंगे। तो क्वेश्चन कुछ इस तरह से है, if the height of the two cones are in the ratio one is to four and their diameters are in the ratio four is to five, then what is the ratio of their volumes. मतलब दो कोन्स आपको दिए गए हैं और उनके हाइट का रेशियो दिया गया है वन इज टू फोर और उसके डायमीटर का रेशियो दिया गया है फोर इज टू फाइव। तो आपसे पूछ रहा है कि वॉल्यूम का रेशियो क्या होगा। तो सबसे पहले देखिए कोन की बात की गई है तो कोन के वॉल्यूम का फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए जो कि है one by three pi r square h. Okay, ये फॉर्मूला आपको पहले से पता होना चाहिए। अब देखते हैं कि क्वेश्चन में क्या-क्या चीज़ें दी गई हैं। तो क्वेश्चन में आपको हाइट का रेशियो दिया गया है, ठीक है। तो अगर हम लोग पहले कोन का हाइट मान लेते हैं एच वन और दूसरे कोन का हाइट मान लेते हैं एच टू, और इसका जब हम लोग रेशियो लेते हैं, ये दिया गया है वन इज टू फोर, तो इसको हम लोग ले सकते हैं एक्स अपॉन फोर एक्स, तो ये वन इज टू फोर ही आएगा। और दूसरी चीज़ जो दी गई है वो दिया गया है डायमीटर का रेशियो। तो देखिए जब भी आपका डायमीटर का रेशियो दिया जाता है तो ये आपके रेडियस के रेशियो के इक्वल ही होता है, तो इसका मतलब इनडायरेक्टली आपको रेडियस का भी रेशियो दिया गया है, ठीक है। तो जब आप रेडियस का यहाँ पे रेशियो लिखोगे तो R one upon R two, R one हमारा पहले कोन का रेडियस हो जाएगा, are to हमारे दूसरे कोन का रेडियस हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, four y upon five y, ठीक है। हम लोग वेरिएबल, अ, अपने से ले सकते हैं, ओके। तो देखिए ये चीज़ें हमें दी गई हैं। अब हमें फाइंड क्या करना है कि वॉल्यूम के रेशियो को फाइंड करना है। तो अ, अगर हम लोग पहले कोन का वॉल्यूम मान लेते हैं वी वन और दूसरे कोन का वॉल्यूम मान लेते हैं वी टू, ओके। अब उसका फॉर्मूला लिखते हैं, हमें पता है फॉर्मूला होता है one by three pi r square h, तो हम लोग लिख सकते हैं वन बाई थ्री पाई आर की जगह हम लोग लिखेंगे R one square H one, ठीक है, क्योंकि हम लोग वॉल्यूम पहले कोन का निकाल रहे हैं। और वी टू की जगह लिख देंगे one by three pi r two square H two, okay. बस हमें ये सॉल्व करना है। अब देखिए वन बाई थ्री जो कांस्टेंट है वन बाई थ्री पाई, ये आपका यहाँ से कट हो जाएगा। तो बचता क्या क्या है यहाँ पर, अगर हम लोग V one upon V two करते हैं तो आपके पास यहाँ पे बचेगा R one square H one. R one की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, फोर वाई, ठीक है, और ये स्क्वायर हो जाएगा, और एच वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स, और अपॉन में क्या लिखेंगे, are to की वैल्यू हम लिखेंगे five y square, whole square हो जाएगा, और फोर एक्स, ठीक है। एक्स एक्स आपका कट जाएगा यहाँ पर, एंड आपके पास बचा क्या, सिक्सटीन वाई स्क्वायर अपॉन में twenty five y square into four. Y square भी यहाँ कट हो जाएगा और फोर और सिक्सटीन को आप यहाँ पे कट कर सकते हैं, यहाँ पे बचेगा फोर। इसका मतलब बचा क्या आपके पास, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसको अगर हम लोग रेशियो में लिखते हैं तो four is to twenty five, तो ये आपका हो जाएगा आंसर, यानी कि ऑप्शन, ऑप्शन नंबर आपका पहला जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।